Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today I will be discuss about patella bone gross anatomy. Guys, video start करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, यदि आप चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को subscribe और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। patella bone हमारी बॉडी के सबसे लार्ज सिस्मोइड बोन होती है, जो कि फ्रंट ऑफ द थाई के lower end of femur bone के लोअर एंड में about one centimetre above knee joint पे प्रेजेंट होती है। अब इसके बाद में हम आपको बताते हैं इसका साइड डिटर्मिनेशन। साइड डिटर्मिनेशन को याद करने के लिए, उसको समझने के लिए थ्री पॉइंट्स मेन है patella bone में। पट, नंबर एक, patella bone ट्राईएंगुलर शेप में होती है जिसका अपेक्स डाउनवर्ड होता है और पोस्टीरियरली साइड में अपेक्स आर्टिकुलेट नहीं करता, और एंटीरियर सरफेस जो कि रफ एंड नॉन आर्टिकुलेट होता है और इसका पोस्टीरियर साइड, पोस्टीरियर साइड का जो सरफेस है ये स्मूथ और आर्टिकुलेट करता है। पोस्टीरियर नंबर तीसरा, पोस्टीरियर का जो आर्टिकुलेट सरफेस है ये वर्टिकल रिज से डिवाइड होता है जो कि large lateral and small medial area का होता है। एनाटॉमिकल पोजीशन, अगर बात करें एनाटॉमिकल पोजीशन की तो आर्टिकुलर सरफेस रफ और अपेक्स इसका डाउनवर्ड होता है। इसका जो आर्टिकुलर सरफेस, जो आर्टिकुलर एरिया है वो पोस्टीरियरली होता है, जो कि हमारे फीमर बोन से आके आर्टिकुलेट करता है और आर्टिकुलेट करके एक नी ज्वाइंट का फॉर्मेशन करता है। अब इसके बाद हम बताते हैं इसका फीचर्स क्या है। इसमें एक अपेक्स और three border and two surface होता है। बॉर्डर नंबर एक superior surface, sorry superior border, lateral border and medial border. और इसकी सरफेस की बात करें तो surface two surface, anterior surface and posterior surface होता है। अब इसके बाद में हम आपको बताते हैं इसका अटैचमेंट। अगर हम बात करें इसके अटैचमेंट, जिसमें कि मसल्स आके अटैच हो रही है और इंसर्जन हो रही है, उसके बारे में इसका जो सुपीरियर बॉर्डर है, सुपीरियर बॉर्डर में रेक्टस फेमोरिस मसल्स आके इंसर्जन होती है और वेक्टस इंटरमीडियलिस इसके पीछे होती है। लेटरल बॉर्डर वेस्टस लेटरलिस जो कि अपर वन थर्ड में इंसर्जन होती है, वहीं दूसरी तरफ इसका जो मीडियल बॉर्डर है, मीडियल बॉर्डर में वेस्टस मीडियलिस अपर टू थर्ड में इंसर्टेड होती है। और इसका जो नॉन आर्टिकुलर एरिया है जो कि पोस्टीरियर सरफेस, इसमें लिगामेंट पटेलाई अटैचमेंट होता है। जैसा कि मैंने अभी बताया इसका जो नॉन आर्टिकुलर एरिया होता है जो कि पोस्टीरियर सरफेस, इसमें लिगामेंटम पटेलाई अटैचमेंट होता है। और वैसे ही हमारा जो क्वाड्रिसेप फिमोरिस मसल्स है, क्वाड्रिसेप फिमोरिस मसल्स का जो टेंडन जो कि बेस पे आके अटैच होता है। और इसके मीडियल साइड में वेस्टस मीडियलिस का टेंडन एंड लेटरल साइड में वेस्टस लेटरलिस का टेंडन आके अटैच होता है। उसी प्रकार उसके थोड़ा सा नीचे मीडियल patellar रेनी रेटिनाकुलम जो कि मीडियल साइड में एंड लेटरल साइड में लेटरल patellar रेटिनाकुलम प्रेजेंट होता है। और इसके अपेक्स से अटैच होता है patellar ligament. तो गाइस ये था हमारा आज का video patella bone gross anatomy. हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप मुझे कमेंट करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। हम आपकी प्रॉब्लम्स को, मैं आपके डाउट्स को ज़रूर क्लियर करने की कोशिश करूँगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you watching this video.